हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आज के इस वीडियो में हम एक इम्पॉर्टेंट टाइम साइकिल नंबर सीखेंगे जो है 121। उसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, कैसे उससे इम्पॉर्टेंट ट्रेंड चेंजिंग पॉइंट्स हम मार्केट के ढूंढ सकते हैं, उसके ऊपर हमारा डिस्कशन होगा। Basically one twenty one is a very very important number क्योंकि ये 11 का स्क्वायर है। uh, तो वन टू वन एंड इसका एस्ट्रोलॉजी में भी बहुत अच्छा सिग्निफिकेंस है, न्यूमरोलॉजी में भी बहुत अच्छा सिग्निफिकेंस है। Generally peace, hard work से रिलेटेड होता है ये। And this number gives you some important turning points into the market. तो वो हम कैसे निकालेंगे, uh, इसको हम बोथ कैलेंडर डेज और ट्रेडिंग डेज दोनों पे यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे ये सॉफ्टवेयर है ज्ञान एनालिस्ट प्रोफेशनल, इसमें जैसे मैंने निफ्टी का चार्ट खोल के रखा है, uh, इसमें जैसे देखिए निफ्टी ने इस दिन बॉटम बनाया था विच वाज 29 जनवरी। उससे अगर मैं 121 डेज कैलकुलेट करता हूँ तो एग्जैक्टली ये वाले बॉटम पे आ जाता है and this was the perfect bottom. और उसके बाद से मार्केट ने बहुत अच्छी रैली ली। 121 को अगर हम वापस एक्सटेंड करेंगे, 121 प्लस 121 होता है 242। तो इसको आ, ये मैंने कैसे लगाया मैं स्टार्टिंग से बता देता हूँ आपको। आपको क्या आना है, टाइम टूल्स में आना है, इसमें ये वाले बटन पे क्लिक करना है, टाइम रेंज। तो जैसे ये एक टॉप बनाया बाजार ने, यहाँ से आपको सिर्फ 121 बार्स कैलकुलेट करनी है। 128, 129, ये देखिए 121, ये वापस एक शॉर्ट टर्म टॉप बन गया मार्केट का और फिर अगले दिन से गैप डाउन और पूरा ट्रेंड चेंज हो गया मार्केट का। जनरली यहाँ पे अगर आपको लेवल्स भी ढूंढने होते हैं तो हम इसमें एक अच्छा ऑप्शन होता है कि अगर आपने 121 बार ढूंढ ली और उसके बाद आपको देखना है कि भाई you know कि मेरा ट्रेडिंग लेवल्स क्या होने चाहिए, तो आप इस बार पे आइए, एंगल्स पे जाइए, सॉरी स्क्वायर्स पे जाइए, नाइन जी पे क्लिक कर दीजिए, तो आपको एक इंपॉर्टेंट लेवल्स हो जाएगा कि इसका लो तोड़ा इसने, लो पे लगा दीजिए, आपको लेवल्स आ जाएंगे सिक्सटीन नाइन नाइन्टी वन के नीचे सिक्सटीन फाइव फोर्टी थ्री तक जा सकता है, सिक्सटीन वन हंड्रेड तक जा सकता है। तो ऐसा आपको एक इंपॉर्टेंट लेवल्स भी मिल जाते हैं और तो प्राइस और टाइम दोनों का मिक्सचर हो जाता है। अब जैसे इसको हम कोई भी स्टॉक पे लगा सकते हैं, जैसे अभी तीन चार स्टॉक्स के रिजल्ट आने वाले हैं, एक तो है रिलायंस, एक है इन्फोसिस। इन्फोसिस पे जाते हैं अब हम, आ, एक मिनट, इन्फोसिस, तो आप कोई भी स्टॉक का आप यूज़ करके लगा सकते हैं इसके अंदर। तो जैसे ही इन्फोसिस का चार्ट खोला, आ, ये डेली चार्ट है। इन्फोसिस ने कहाँ हाई बनाया, हाई एंड लो दोनों ले सकते हैं। जैसे ये एक मेजर हाई है, यहाँ पे आपको वापस Price Tools पे जाना है, टाइम टूल्स पे जाना है, इस पे क्लिक करना है और यहाँ पर जाके आपको 121 बार्स को कैलकुलेट करना है। 122, 121, ऑलमोस्ट नियर बॉटम हो गया। इसके बाद एक लो मारा और उसके बाद से बाजार इस कैंडल का हाई एंड लो। तो अब हमें क्या करना है, इस कैंडल का इनसाइड बार बनी थी बहुत ही अच्छी, स्क्वायर्स पे जाइए, नाइन जी इसके लो पे लगा दीजिए, तो आपको लेवल्स मिल जाएंगे। अब ये अगर ये 1570 तक भी ऊपर की साइड जा सकता है और इसके हम वो भी कम कर सकते हैं, इसको प्राइस स्टेप को अगर मैं वन कर दूंगा तो आपको छोटे लेवल्स भी आ जाएंगे। तो बेसिकली अगर you know 1474, 15, 13, 15, 52 और 1591 हमारे टारगेट होंगे अपसाइड में, और नीचे के जो 90 80 डिग्रीज के वो नीचे के टारगेट्स आएंगे, बराबर। तो इस तरह से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसको आप जैसे आप रिलायंस का भी एक एग्जांपल ले लेते हैं। रिलायंस ने जैसे यहाँ पे एक टॉप बनाया था, यहाँ से 121 बार एग्जैक्टली यहाँ पे आया है, ये 121 इस बार के लो पे हम लगा देंगे, वापस स्क्वायर्स में जाएंगे 9G यहाँ पे लगा दीजिए, आपको लेवल्स मिल जाते हैं कि 2711, 2894 और आप make sure that you take the price step as one, तो आपको छोटे टारगेट्स भी मिल जाएंगे। आपको अगर बड़े टारगेट्स चाहिए तो आप प्राइस स्टेप्स को आप इंक्रीज कर सकते हैं। तो इस तरह से लगाते हैं, इसको आप इंट्राडे में भी लगा सकते हैं। इंट्राडे में लगाने के लिए जैसे अभी हम ट्रेडिंग व्यू खोलते हैं, यहाँ पे खोल देते हैं ट्रेडिंग व्यू। अब यहाँ पे देखिए जैसे निफ्टी ने यहाँ पे बॉटम बनाया था, अब यहाँ पे देखिए ये 121 बार पे आपको एग्जैक्ट बड़ा टॉप बन गया बाजार का। एक मिनट इसको वापस लगा देता हूँ, ये 120 हुआ, ये 121 एक मेजर टॉप बन गया, बड़ी कैंडल, उसके बाद से पूरा ट्रेंड डाउन की तरफ से आया। 121 प्लस 121 हो जाता है 242, तो यह 239, 242 आपका इधर आ गया, 243, 242 exact small short term bottom बन गया और उसके बाद से एक बहुत ही अच्छी रैली हो गई। प्लस आप 121, तो आप एक साइकिल चला सकते हैं ऐसे, let me just show you the cycle. तो 121 this plus 121 242 हो गया, 363, 484, तो ये इंपॉर्टेंट लेवल्स हो जाएंगे आपके। अब 242 के बाद हम नेक्स्ट साइकिल देखते हैं 363 की, इसी को हमने एक्सटेंड किया, ये देखिए 363 में भी एक शॉर्ट टर्म बॉटम था, उसके बाद से एक अच्छी रैली आ गई मार्केट में। तो इस तरह से हम सिंपल सी स्ट्रेटेजी, हम नेक्स्ट जो भी टाइम पीरियड आएगा उसको हमने 15 मिनट्स पे लगाया, 5 मिनट, जो भी टाइम फ्रेम पे लगाना, तो ये ऑप्शन बायर के लिए बहुत ही अच्छी स्ट्रेटेजी है। इसका हाई कट और एक अच्छा मूवमेंट मिलता है आपको बाजार में। तो एक सिंपल सी टेक्निक है, इसको आप यूज़ कीजिए। निफ्टी, बैंक निफ्टी, स्टॉक्स, जो भी इंस्ट्रूमेंट में आपको पसंद हो। एक बैंक निफ्टी का एग्जांपल और ले लेते हैं, will take on a one hour chart. One hour chart पे भी हम लगा सकते हैं इसको। आ, इसको अभी मैं वन आवर में करता हूँ। अब हमें देखना है बैंक निफ्टी ने मेजर बॉटम इधर बनाया, मेजर बॉटम या मेजर टॉप दोनों से ले सकते हैं। यहाँ पे आएंगे, डेट रेंज में जाएंगे, यहाँ से आपको पहले कैलकुलेट करनी है 121 बार, एक तरह से शॉर्ट टर्म टॉप ही था। उसके बाद 242 जो तो अभी नहीं आया है, उसको टाइम लगेगा, तो वो जो भी नेक्स्ट बार आएगी आप उसको यूज़ कर सकते हैं। और इसको एक और तरीके से यूज़ कर सकते हैं, कोई भी स्टॉक का आप टॉप एंड बॉटम उसको आप डायरेक्ट कैलेंडर डेज पे भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे नाइनटीन्थ अक्टूबर 2022 को निफ्टी ने हाई बनाया था, उसमें हम 121 को ऐड करते हैं। सिंपल सा फॉर्मूला लगाना है, 19 अक्टूबर प्लस 121, तो आएगा हमारी डेट सेवनटीन फरवरी टू थाउजेंड, सॉरी 21 में लगाया था, 17 फरवरी 2022। Let's see what happened on 17 February 2022 in Nifty. तो यहाँ पे हम वन डे के चार्ट पे जाते हैं, 17 फरवरी 2022, फरवरी इधर है 17, देखिए एक तरह से शॉर्ट टर्म टॉप बन गया, अगले दिन लो कटा, अच्छा मूवमेंट आया। वापस कोई भी जैसे और मेजर बॉटम हमारा बना है इधर एट्थ मार्च को, eight March plus one twenty one. Simple सा, बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट है, but you will get some important turning points in the market. 121, so 7th July 2022. Let's see what happened on 17 7 July 2022. ये 8 जुलाई है, ये 7th नेक्स्ट दिन टॉप बन गया बाजार का, गैप अप से लो ने हमें मौका दिया ट्रेड करने का और एक अच्छा मूवमेंट आया। और यहाँ पे देखिए गैप अप से इसने हाई कोर्ट ब्रेक किया और उसके बाद से तो एक वन साइडेड रैली चली गई। तो इस तरह से ये सिंपल टेक्निक को हम यूज कर सकते हैं। वीकेंड है, प्रैक्टिस कीजिए इसको, कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स मिलेंगी बहुत सारे स्टॉक्स में, उनका यूज़ कीजिए। एंड, uh, सो आप प्रैक्टिस कीजिए, कोई भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you very much, stay disciplined.